हाय फ्रेंड्स, मैं chef Anuj naagar आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल पे। आज हम बनाएंगे home style egg curry. Mustard oil डाला है हमने, इसमें डा इसमें डालेंगे हम सब खड़े मसाले। उसके बाद डालेंगे चॉप जिंजर गार्लिक। अच्छी तरह से भून लेते हैं इनको। इसके बाद डाल देंगे इसमें चॉप ऑनियन। ऑनियन को अच्छी तरह भूनेंगे जब तक ये ब्राउन ना हो जाए। हम बना रहे हैं home style egg curry. इसे कोई भी आराम से आसानी से घर पे बना सकता है। ये मेरे इस चैनल की पहली ही वीडियो है। अगर कोई गलती मेरे से हो जाए तो मुझे माफ़ करना और मुझे सपोर्ट करें। ऑनियन ब्राउन हो गई हमारी। अब इसमें हम डालेंगे चॉप टमाटो और थोड़ी सी ग्रीन चिली। हमने यहाँ पे आ, सारे मसाले घोल लिए थे। इसमें हमने हल्दी पाउडर, रेड चिली पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर सबको पानी में घोल के अच्छी तरह से इसे हम अपने मसाले में डालेंगे जो हमने भूना है। इससे क्या होता है, आ, मसाले जलते नहीं है। अगर हम पानी में नहीं घोल लेंगे तो मसाले जलेंगे नहीं और अच्छी तरह पक जाएंगे। होता क्या है कि हमारी फ्लेम कभी कभार तेज़ हो जाती है और मसाले जल जाते हैं, उससे टेस्ट प्रॉपर नहीं आ पाता। देखो मसाले का कलर कितना अच्छा आ रहा है। थोड़ा पानी डाल देंगे और कंसिस्टेंसी सेट कर लेंगे इसकी। अब साइड पे किसी भी पैन में अंडे बॉईल कर लो। मैंने साइड में चढ़ा दिए हैं। इसके बाद में ग्रीन कोरिएंडर डाल दिया है। हम इसे अच्छी तरह से भूनेंगे जब तक इसका पानी जब तक ऑयल रिड्यूस ना कर दे ग्रेवी, तब तक इसे पकाते रहेंगे। कृपया हमें अपने सुझाव कमेंट में दीजिए, हम क्या इससे अच्छा कर सकते हैं। मतलब हमारी आवाज़ अगर क्लियर नहीं आ रही है, वीडियो प्रॉपर नहीं हो पा रही है, कुछ भी अगर है तो बताइए हमें, अगली बार थोड़ा अच्छे से करेंगे। प्रॉपर इंस्ट्रूमेंट ना होने के कारण थोड़ा सा सब कुछ दिखा नहीं पा रहे आपको। हमारी ग्रेवी पक गई है, ऑयल छोड़ने लगी है। अब इसमें अंडे बॉयल डाल देंगे। हमने बॉयल अंडे किए हुए थे साइड में, वो इसमें डाल देंगे। वैसे eggcurry में एग फ्राई करके डालते हैं, पर कुछ लोग पसंद करते हैं फ्राई करना, कुछ नहीं करते, तो हम ऐसे ही डाल रहे हैं। थोड़ी देर के लिए पकाएंगे ग्रेवी में अंडे डालने के बाद। लगभग हमारी eggcurry रेडी हो चुकी है। धनिया धनिया पत्ते डाल दिए हैं। हमारी eggcurry रेडी है।